है दोस्तों स्टड़ी का अंदरसन में आपका स्वागत है क्लास 6 ते ncrt मलहार पहली बूंद कविता के कोश्चन अंसर है और इसमें पूरे कोश्चन अंसर पूरा अक्टिविटी जितने कुछ दिया है सब कुछ मैंने पूरे डिटेल से पढ़ाया है तो इस चाप्टर 3 को क उस्से समझ से मेरी समझ से इसमें है मेरी समध से का जो पहला क्वेश्चन है इसमें दिया नीची दिये गये प्रश्णों का सठीक उत्तर कौण सा है उसके सामने सटार बनाना इपतल वश्चन है कि लिए प्रिफफ हुआ है यहां बादल के लिए अंकुर के लिए घूं다고 क कि लिए इसमें दिया गया है कि नौ जीवन के लिए अंगड़ाई में जो है इसमें अंकुर को कहा गया है किसको कहा गया है अंकुर को क्यूessel पढ़ी मीलि बूंद आती है बारिस की तो जो Fire invited हो जाती है बारिस इसमें किसके लिए कहा गया है तो बारिस की पूंदों के लिए कहा गया है बारिस की बूंदे तो पहला का मैंने बताया था कि अंकुर होगा और दूसरे का बारिस यहां पर अंसर भी दिया गया है आप में आप देख सकते हैं इसमें अगला ख है ख नंबर है अब अप अंकुर मतलब कि पहली घरती है धरती तौ बारस के बारी सो नहीं। यहां वहां गिरे रहते हैं और दूसरा इसलिए चुना क्योंकि भारीस की भूंदे ही जो है उसे काली पुद्ली की समान कहा गया है चाली से दिया गया है अगला है मिलकर करें कवीता की कुछ पंक्तियों नीचे दी गई हैं इन पंक्तियों में कुछ सब्द रेखांकित हैं दाहिनी और रेखांकिस सब्दों के भावर दिये गए इनका मिलान कीजिए इसका मिलान करना है तो इसके सारे मिलान के मैंने नीचे अंसर भी दिया गया इसमें आसमान में उड़ता साग पहले का दूस्रा पहले का दूसरा कि यह होगा इसके बजा नगाड़े जगा रहे हैं बादल धर्ती की तरुनाई जो इसका अशर भी देखिए यहां पे हैं सिरे जो वन पर हैं क्योंकि जो बादल होते हैं जब आपस में टक राते हैं तो उस आवाज निकलती है गरगर हट की आवाज सुनाई देती है अगला है नीले नैनो साईय अंबर काली पुतली से यह जलदर इसमें तीसरा का जो है नीले नैनो साईय अंबर तो आकास को कहा गया है आकास को कहा गया है पढ़ाते समय इसमें देखें आकास है बसुंदरा की रोमा नेताको लिखने में आसानी होगी इस पंक्तियों पर चर्चा करना है कवीता में से चूनकर कुछ पंक्तियां नीचे दी गई है इन्हें ध्यान से पढ़िया और इस पर विचार किजी आपको को इनका क्यार समझ में आया अपने विचार कक्षा में अपने समु में साजा करना है अपस में डिसकस करना है लेकर पुष्टिका में लिखना भी है आस्मान में उड़ता सागर लगा बिजलियों के सोडिम पर बजा नगाड़े जगा रहें बादल धर्ती की तरुनाई नीले बादल चार उत्रफ दिखाई दे रहें जैसे सागर बिजलियों के सुनहरे पंक लगा कर ऐसा लगता है समुन रही पूरा पंक लगा कर उपर आस्मान में उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है बादलों को सागर की तरह कहा गया है बादलों की गरजन सुनकर ऐसा आभास होत के समान दिखाई देता है और काले बादल उनकी आखों की नीली नीली पुतली की समान प्रतीत होते हैं मानो बादल धर्ती के दुखों को दुखित होकर वर्षा रुपी आसु बहरा हो इस प्रकार धर्ती की प्यास बुझ जाती है बारिस होते ही जो नीली नीली आसमान में ब बरशने लगते हैं और धरती की क्यास जाति दिसाओं में बादल बरशने लगते हैं और धरทी है वह हड़ी बरी हो जाती है सोच विचार के छाट कैजन है कविता को एक बार फिर से पढ़ीए और निमल्यकित के बारे में पता को जहां लगाई कर अपनी लेखन पृस्थिका में लिखना है यह बारिस की पहली बूंध धर्ती का हर्स कैशे प्रकट करती हैं अंकुरित होकर कविता में आकास और बादलों को किसके वाल का गया आकास और बादलों को जो है सागर के समान कहा गया जैसे उड़ते ना आसमान में सागर जो है अगला है इसमें दर्टी के सूखे ओटो पर बारिस की जो बूंद अम्रित के समान गिरती है, एक दम ऐसा लगता है कि धर्टी पे गिरते ही वो अम्रित है, और जितने भी बीज हैं वो सब अंकुरित होने लगते हैं, मानो वर्षा होने से बेजान और सूखी पड़ी धर्टी में नमीन जान जाता है, जीवन मिल जाता है सारे बीज, अंकुरित होने लगते हैmos चारों तरफ हर्याली चाने लगती है धीरे धीरे इस परकार, बारिस की पहली बून से धर्ती का हर्स परकट होता है उसकी खुशी परकट होती है प्रसुत कवित्या के अनुसार नीली आकास को नीली आखों के समान और काले बादल को उनकी नीली आखों की काली पुतली के समान बताया गया है तो जो नीले आकास को नीली आखों के समान और जो काले बादल को आखों की जो पुतली होती है उसके समान प्रतीत बताया गया है इसमें कविता की रच्ना करेंगे आसमान में उड़ता सागर, लगा बिजलियों के स्वडिम पर कविता की स्पंक्ति का समान अर्थ देखें तो उस समूंदर का आकास में उढ़ना असंभव होता है लेकिन जब हम इस पंक्ती का भावार्थ समस्ते हैं तो अर्थ इस प्रकार निकलता है समुद्र का जल बिजलियों के सुनहरे पंक लगा कर आकास में उड़ रहा है ऐसे प्रयोग न केवल कविता की सुन्दर्ता बढ़ाते हैं बलकि उसे आनंद आय भी बनाते हैं इस कविता में ऐसे द्रिष्टे को पहचानना और चर्चा करना आपस में बिद्यारती आपस में डिसकस करेंगे अध्यापक और बच्चे ये ग्याम की द्रिष्टे से उतना महत्पूर नहीं है अगला इसमें अंकुर फूट पड़ा अंकुर फूट पड़ा धर्ती से नव जीवन के लिए अंगड़ाई कविता की स्पंक्ति में फूटने का अर्थ पौधे का अंकुरण है फूट का प्रियोग अलग-अलग अर्थों में किया जाता है फूट डालना घड़ा फूटना आदी फूट सब्द का प्रियोग ऐसे वाक्यों में कीजिए जहां इसके भिन-भिन अर्थ निकलते हो जैसे अंग्रेजों की नीत थी फूट डालो और राज करो तो यहां पर अगर आप अपने इजी तरीके से बनाना चाहते हैं तो इसमें बना सकते हैं दोस्तों में फूट पड़ गई भाई लड़ाई होगी उसका सिर फूट गया किसी ने किसको मार दिया सिर फूट गया धरती से जल की धारा फूट पड़ी है यह भी है दिवार से तकराते ही उसकी एक आक फूट गई या इस तरीके से मटका फूट गया तो आप अलग अलग तरीके से इसका वाक्य प्रयोग कर सकते हैं इसका उत्तर है अगला है अनेक सब्दों के लिए एक सब्द बनाना है नीलो नैनो साही अंबर काली पुतली से यह जल्दर कविता की दोनों इस जल्दर धार करते हैं इसलिए दोनों जल्धर हैं वाक्य के संदर में या प्रयोग से हम जान सकेंगे कि जल्दर का अर्थ समुंद्र है या बादल सब्द कोस या इंटरनेट की सहता से धर के मिल कर बने कुछ सब्द और उनके अर्थ धूनकर लिखना है इसमें इसमें जोड़कर हमें लिखना है कि किस तरीके से इसका उत्तर है, जितना हमने बता है, तो धर सब्द को जोड़कर लिखना है, चक्र धर, यहां धर जुड़ा हुआ है, चक्र को धार करने वाला अर्थाथ विश्णु जी, हल धर, हल को धार करने वाला बलराम, गिर्धर, प मुर्ली को ढाद करने वहुत करते हैं तो इसमें सब्द पहली में गुदर नगाडा है न गाड़ा दिया गया है इसके बाद इसमें अगला दिया है आख के लिए एक अन्ने सब्द बना नयन होगा यहाँ पे नीची अंसर भी दिया है जल को धारकरने वाला क्या है जल धार जल धार हो गया अगला करेंगे हम इसमें एक प्रकार की घास, एक प्रकार की घास को क्या बोलेंगे, हम दूब बोलते हैं, क्या बोलते हैं, दूब, एक प्रकार की घास जो होती है, वो दूब होती है, आसु का समानार्थी क्या होगा, आसु का समानार्थी जो है, वो क्या होता है, अस्रू होता है, अस्रू, ठीक है तो यह सब जो है कि हो गया आस्मान का समनार्थी क्या होगा अंबर आस्मान का समनार्थी जो होता है वह अंबर होता है अंबर तो इसका सारा उत्तर भी नीचे दिया गया है यहां पर पार से आगे प्रशन अभ्यास प्रशन अभ्यास कुछ कोशन मैं इंपर्टन करा अधर बार सबस्क्राइब सी हर आने पर आप आपको कैसा लगता है बतांगे आपको को से अधिक प्र्याइब हो सरा टियुभ विच्छ करने युug कि आपका बहुत दूसरे का अलग-अलग होता है इसलिए आपको खुद करना है वर्सारी तू मुझे बहुत प्रिय है वर्सा के दिनों में बारिस में भीगने में बहुत मज़ा आता है तो जब बारिस होते तो बच्चे बड़ा घूमते हैं यहां खुदते हैं उचलते हैं क्यूंकि बच्च समसार देते हैं दीखाए देते हैं अब भी बन सकते हैं समदैता या लिक सकते हैं समसार उसको बोलते हैं जम इसको भी inauguration मीश वर्सारा आपने आहम का М मतलब किसी चीज कोई चीज है फूल है जो उगा हुआ है तो यह राजस्थानी लीली का फूल प्रतित होता है नाम देना भी स्रीजन है उपर दिये गए चित्र को ध्यान से देखना और उसे बताना है तो यह रेगिस्तान का यह लीली का फूल प्रतित हो रहा है रेगिस्तान इसमें नगाड़ों को जोड़े में भी बजा जाता है जिसमें एक की धोनी पतली तता दुसरी की मोटी होती पस ऐसे दिया गए मोड कर सकते हैं झूष भीन और रैकिन को में करें पर लिखें तो छादा जोड़ करके ड्रफली और हार्मोनिया गीटारि ये इस बजाते हैं तो करते हैं बारिस की बूंदे ना केवल जीव जन्तुओं को रहत पहुचाती है बलकि धाती को हरा भारा भी करती है कभी-कभी यह बूंदे आकास में बहुरंग अलग-अलग छटा पिखेरती है जिसे इंद्रधनुस भी कहा जाता है आप एक सुन्दर इंद्रधनुस इसे कोई प्यारा सा नाम भी दे सकते हैं आप अपना खुद बनाईए खुदी नाम दीजिए तो यह भी आपको ही करना है देखें यह इंद्रधनुस है और इसमें कविता है आप अपनी मर्जी से बनाईए कितना प्यारा इंद्रधनुस है आसाओं का संचार करता खुशि प्रकृति का महिमा मंदन करता निरासाओं का खंडन करता कितना प्यारा इंद्र धनुष जो जीवन के हर पल का उसम बनाता तो आप ऐसे इस तरीके से आप अपने मर्जी से अपने इसी एक नई कविता का स्रीजन कर सकते हैं पहली बुन के धरा पर आने का क्या प्रभाव पड़ते हैं वसंद्रा की रुमावली किसे कहा गया है हरी दूप को धर्ती को बादल को बिजली को तो वसंद्रा की रुमावली धर्ती को कहा गया है अगला प्रश्ण है इसमें पहली बून के धरा पर आने से बूरी धरती के मन में क्या इच्छा उड़ती है तो इसमें दिया गया है कि सश्यश्यामला बनने की इच्छा जो है वो धरती जाग ससे शामला पहले बून के आने से वो बनना चाहती है हरा वरा होना चाहती है उससाहित होना चाहती है अतिलग उत्री प्रशन जो है वर्सा रितु में इसमें दिया गया है कि पहला वर्सा रितु में जल रूपी बादल ऐसे प्रतीत होते हैं जैसे सागर बिजलियों के सुनरे पंक लगा कर आसमान में उड़ रहा है तो जो वर्सा जब आती है तो जो जल्ड रुपी बादाल है यहां वहां सागर के जैसा बिजली की तरह सुनरे पंक लगा कर ऐसा प्रतीत होता है कि चारों दिशाओं में उड़ रहा है ऐसा लगता है अगला क्वेशन करेंगे कौन धर्ती के सूखे ओठों पर बारिस के बूंद किसके समा लगती है तो धर्ती के सूखे ओठों पर बारिस के जो बूंद है वह अमरित के समान प्रतीत होती है क्योंकि सूखी धर्ती पर जब बारिस के बूंदे गिरती है तो वह अमरित के समान चारों दिशाओं में जो वात अभी बारिस का जब भी मौसम आता है तो चार तरफ हर्याली चा जाती है वातावड बहुत ही सुन्दर दिखाई देने लगता है तो इसमें कहा गया है लगूत्री प्रशन है वर्सा की पहले बून से धर्ती की प्रसंता किस प्रकार प्रकट होती है धर्ती सूखे ओठो पर बारिस की बून्द अम्रित के समान प्रतित होती है और ऐसा लगता है कि बेजान सुखी धर्ती जो उसमें नमीन जीवन का संचार हुआ है इस प्रकार वर्सा की पहली बून्द से धर्ती की प्रसंता प्रकट होती है धर्ती उससाहित हो जाती है प्रसंत हो जाती है ऐसा प् ठीक उसी प्रकार गर्मी के दिनों में धर्ती सूखी बेजान पड़ जाती है उसका उस्सा कम पड़ जाता है इसलिए धर्ती को बोड़ी धर्ती कहा गया करके संबोधित किया गया है दिरगुत्री लॉंग कोश्चन है इसमें पावस रितु में निमने लिखित में क्या-क्य या परिवर्दन होते हैं तो धरती इसमें पावस रितु में जो है धरति वायूदू पेड़ पक्षी पावस यानि वर्शा रितु में धरती हरा- भरा हो जाती है हर्याली चारों तरफ दिखाई देती है वायू भी वायू भी खुसी से जूमने लगती है वायू के छूते ही कलियां खिलने लगती है चारों तरफ सुगंध फैल जाती है वर्सा के आते ही सूखी जो धर्ती होती है उसकी प्यास बुझ जाती है वो त्रिप्ट हो जाती है व और खुसी खुसी दिखाई देती है, मुल्य प्रक कोशन है, धर्ती सर्दी गर्मी बरसाथ अभी रुत्वी प्रशंता से सहती है, इसे हमें क्या सिख मिलती है, हमें यह सिख मिलती है कि धर्ती सर्दी है, चे गर्मी है, चे बरसाथ है, कोई भी मौसम है, समान रूप से सहती है उसे सहन सकती है उसके अंदर तो इसे हमें यह सीख मिलती है कि हमारे जीवन में कभी सुख कभी दुख कैसे भी प्रस्षिती हो लेकिन हमें समान रूप से उसे स्विकार करना चाहिए ज्यादा सुक होने पादिक प्रसन भी नहीं होना चाहिए और दुख में बहुत ज्यादा हमें दुखी भी होना नहीं चाहिए बिचलित भी नहीं होना चाहिए जीवन के सुक दुख को समान भाव से सहने का हमारे अंदर सास होना चाहिए वनुसे ही अपने जीवन को संतलित रूप से जी सकता है अगर आपको पार्ट पुरा समापत हो गया अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक सेर सेस्काइब कीजिए अगला लेशन हम अगले वीडियो में लेकर आवस्य आएं